जेहन सात्यों PCDA की ओर से सर्कुलर नंबर 667-667 जारी किया गया है 28 फरबरी 2030 को और यह जो सर्कुलर है बहुत ही महत्पूर्ण है इससे पहले PCDA ने सर्कुलर नंबर 6666 जारी किया था और जिसमें कहा था कि जो भी defense pensioners है उनको जो और रूपी का एरियर है वहाँ चार इंस्टॉलमेंट में दिया जाएगा उसके इलावा जो फेमिली pensioners है जिसमें की special family pensioners है liberality family pensioners है या all guarantee award winner है उनको एक ही बार में और रूपी एरियर का बोगतान किया जाएगा या पिर किया जा चुका है अभी 27 फरवई 2023 को जो Honorable Supreme Court का ओडर आया था जिसमें कहा गया था कि 15 मार्च 2030 तक सभी को एरियर एक मुर्च देना होगा उसी के समन्द में ये सरक्वर नमबर 667 जारी किया गया है और इसमें बताया गया है कि Honorable Supreme Court का ओडर है 27 फरवई 2023 को उसके अनुसार सभी को एक ही इस्टॉल्मेंट में और उपी रिविजिन का जो एरियर है फुल एरियर जितना भी बनता है 15 मार्च 2030 तक उनके अकाउंट में उनको दिया जाएगा तो ये था सरक्वर नमबर 667 ताजक्रिप नहीं चाहिए